गुड मॉर्निंग मैं Kanchan Pareek M D M C A में आपका कक्षा चार में स्वागत करती हूँ। बच्चों, अभी तक हमने अपनी किताब के दो पार्ट पढ़े हैं और मैं उम्मीद करती हूँ वे दोनों पार्ट आपको समझ में भी आ गए होंगे और आपने उन्हें याद भी कर लिया होगा। चलिए, आज हम सब पार्ट तीन शुरू करते हैं, शिकारी की ममता। आपको पता है शिकारी कौन होता है? शिकारी वो होता है जो जंगल में शिकार करता है, जानवरों को मारता है और उनका अपने घर ले जाता है। और ममता होता है प्यार करना। इसमें एक शिकारी के बारे में बताया है, जो एक छोटे से हिरन के बच्चे को एक ऊपर दया दिखाता है और उसे कितना प्यार करता है, इसके बारे में बताया गया है। चलिए, हम सब पढ़ना शुरू करते हैं। आप भी मेरे साथ साथ पढ़िए। चलिए शुरू करते हैं। एक दिन एक शिकारी वन में बहुत देर तक घूमता रहा। वन वन का मतलब होता है जंगल। आप लोगों ने जंगल देखे हैं? नहीं देखे? जंगल में बहुत तरह तरह के पेड़ होते हैं और वहाँ किसी भी व्यक्ति को रहा, वह कोई भी व्यक्ति रहता नहीं है। वो जो शिकारी था वो जंगल में बहुत देर तक घूमता रहा, पर कोई शिकार उसके हाथ नहीं लगा। जब उसको कोई शिकार नहीं मिला मतलब उसे ऐसा कोई जानवर नहीं मिला जिसे वो मार सके। वह निराश होकर लौटने लगा। निराश होने का मतलब उसने ऐसी उम्मीद छोड़ दी थी कि मुझे कोई भी जानवर मिलेगा और मैं उसका शिकार लेकर घर जाऊंगा। उसकी दृष्टि यानी कि जो उसकी नज़र थी वो एक नन्हे चितकबरे हिरनौटे पर पड़ी। चितकबरा पता है क्या होता है? चितकबरा होता है ऐसा छोटा सा जिसके ऊपर तरह तरह के धब्बे बने हुए होते हैं, और हिरनौटा होता है हिरण का जो छोटा सा बच्चा होता है उसको हिरनौटा कहते हैं। तभी उसने न उसकी नज़र एक छोटे से हिरण के बच्चे के ऊपर पड़ी। हिरनौटा थोड़ी दूर पर आगे चल रहा था। चल रहा था यानी कि वो वहां थोड़ी सी दूरी पर घास खा रहा था। वह बिल्कुल अकेला था। शायद वह अपने झुंड से बिछुड़ गया था। जो उसका हिरण का बच्चा था वो बिल्कुल अकेला था, उसके आसपास कोई भी नहीं था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो अपने झुंड से अलग हो गया हो। जो इतने जितने भी जन, जंगली जानवर होते हैं वो ज़्यादातर एक झुंड में रहते हैं, यानी कि बहुत सारे जानवर एक साथ इकट्ठे रहते हैं। ऐसा लग रहा था जो हिरण का बच्चा था वो अपनी माँ से अलग हो गया। हिरनौटे को अकेला देखकर शिकारी प्रसन्न हुआ। उसने जैसे हिरण के बच्चे को अकेला देखा ना तो वो बड़ा खुश हुआ। उसने अपने मन में सोचा, चलो एक शिकार तो मिला। तब उसने मन में सोचा, चलो आज कुछ ना मिलने से तो एक जानवर मिला वही ठीक है। उसने घोड़े की गति तेज कर दी। यानी कि जो उसने घोड़े की चाल थी, वो तेज कर दी। वो जो शिकारी था, वो एक घोड़े पर बैठा हुआ था और हिरनोटे को, हिरनोटे का पीछा कर उसने उसे पकड़ लिया। और जैसे उसने अपने घोड़े को तेज किया और तेज करता करता वह हिरनोटे के बिल्कुल पास में पहुँच गया और उसको जाकर उसने पकड़ लिया। हिरनोटा देखने में बहुत सुंदर था। वो जो हिरण का छोटा सा बच्चा था ना, उस पर तरह तरह के धब्बे से बने हुए थे, वो देखने में बहुत सुंदर था। उसने, उसके शरीर पर रोए थे। रोए होते हैं जो छोटे छोटे बाल होते हैं, उन्हें रोए कहते हैं। जैसे खरगोश के शरीर पे तो बड़े बड़े बाल होते हैं, वो बहुत सुंदर होते हैं ना, वैसे ही छोटे छोटे उसके शरीर पर बिल्कुल छोटे छोटे से रोए थे, जो बहुत कोमल थे, वो बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट से थे। उसकी बड़ी बड़ी आँखें थी जो चमक रही थी। जो हिरनोटा था ना, उसकी छोटी छोटी जो आँखें थी वो बहुत बड़ी बड़ी थी और उनमें बहुत चमक थी, यानी कि वो बहुत ज़्यादा सुंदर थी। शिकारी उसकी सुंदरता पर मोहित हो गया। जो शिकारी था वो उस हिरनोटे की जो सुंदरता थी, यानी कि वो हिरनोटा इतना सुंदर था कि वो उसको देखता ही रह गया। शिकारी ने मन में निश्चय किया, यानी कि जो शिकारी था उसने अपने मन में सोच लिया, मैं इसे मारूँगा नहीं मारूँगा नहीं। जो शिकारी था उसने सोचा, मैं जो ये हिरनोटा है इसको मारूँगा नहीं और मैं अपने घर ले जाऊँगा। जो शिकारी होते हैं वो कोई भी जानवर को पकड़ लेते हैं ना, फिर उसे जानवर को पकड़कर मार देते हैं और उसे बेच देते हैं। लेकिन इस शिकारी ने उस छोटे से हिरण के बच्चे को मारा नहीं और वो उसे अपने घर ले गया। अब आप इस पाठ को दोबारा पढ़ेंगे और मैं साथ में ही आपको करने के लिए कुछ एक्सरसाइज दे रही हूँ, कुछ अभ्यास दे रही हूँ। उसे आप इस पाठ को दोबारा पढ़ेंगे और दोबारा पढ़ने के बाद इस पाठ में से जो शब्द मैंने आपको बताए हैं उनका अर्थ भी लिखेंगे और उस अपने गृह कार्य को पूरा भी करेंगे। और साथ ही मैं आपको जो कल आपने गृह कार्य किया था उसका उत्तर भी बताऊँगी। लीजिए, ये आपका गृह कार्य है, आप इसे अवश्य पूरा कीजिए। चलिए, इसमें मैंने आपको कुछ शब्दार्थ दिए हैं और कुछ सही गलत के निशान दिए हैं और एक प्रश्न दिया है जिसे आपको जैसा भी समझ में आता है आप वैसा करने का अभ्यास कीजिए। वन का मतलब होता है जंगल, दृष्टि का मतलब होता है नजर जो हम देखते हैं, हिरनौटा हिरण का छोटा सा बच्चा होता है, और गति जो हमारी चलने की स्पीड होती है, यानी कि जो हमारी चाल होती है उसे कहते हैं। इन तीनों प्रश्नों पर आपको सही गलत के निशान लगाने हैं और इस प्रश्न का आपको उत्तर लिखना है। चलिए, धन्यवाद।